Hello friends, this is Nardev Badwal. Welcome back to my channel Narru's Auto vlog. Video start करने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल नरूज ऑटो ब्लॉग को, साथ में बेल आइकन का भी बटन दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे।
दोस्तों, टाटा मोटर की most popular entry level hatchback car अपने सेगमेंट में काफ़ी धमाल मचा रही है और इसके सेल्स फिगर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सितंबर में अबव 5000 यूनिट इसकी बिकी है। और जहाँ तक बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ग्लोबल NCAP crash test में पूरे इसे 4 स्टार की रेटिंग मिली है दोस्तों, और फीचर्स भी काफ़ी अच्छे खासे हैं। और जहां तक इसकी प्राइस रेंज की बात करें तो इसकी प्राइस रेंज है 4.99 lakh to 7.04 lakh ex showroom price Delhi. Suppose करो आप इसे परचेज करना चाहते हैं, इसके लिए आपको टाटा मोटर के नज़दीकी डीलरशिप पे आना पड़ेगा और आपकी नज़र एकाएक वहां पे टियागो के बजाय टियागो NRG पे पड़ जाए, जो कि टियागो का ही SUV रूप है दोस्तों टियागो NRG, और जो कि डायमेंशंस वाइज टियागो से थोड़ी सी बड़ी है। बाकी इंटीरियर में इसके एज it is features हैं, एक्सटीरियर में इसमें क्लैडिंग आपको दिया गया है जो कि इसे SUV stance प्रदान करते हैं, और फ्रंट और रियर में भी आपको सिल्वर कलर के स्किड प्लेट मिल जाते हैं। वहीं हम टाटा टियागो NRG की प्राइस रेंज की बात करें तो 6.57 lakh to 7.09 lakh ex showroom price Delhi इसकी रखी गई है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि टाटा टियागो और टाटा टियागो NRG में सेम इंजन आपको प्रोवाइड किया गया है, BS6 compliant 1.2 litre 3 cylinder naturally aspirated petrol engine, जो कि 85 bhp की पावर एंड 113 Nm का पीक टॉर्क जनरेट करता है। और इसके सेफ्टी फीचर्स भी ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा सा स्पेसिफिकेशंस में अंतर है इसमें, बाकी इसके SUV stance में अंतर है, बाकी सब सेम है दोस्तों। लेकिन दोस्तों, कार देखने का सफ़र यहीं आपका ख़त्म नहीं होता है और पास ही आपकी नज़र जाती है टाटा अल्ट्रोज़ पे, जो कि एक प्रीमियम हैचबैक कार है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, बहुत ही एरोडायनेमिक शेप दिया गया है इसे और ग्लोबल NCAP crash test में 5 स्टार की रेटिंग मिली है दोस्तों। और जहां तक इसकी प्राइस रेंज की बात करें तो 5.84 lakh to 9.59 lakh ex showroom price Delhi जाती है। टाटा अल्ट्रोज़ में प्रोवाइड किया गया है BS6 compliant 1.2 litre 3 cylinder naturally aspirated petrol engine, number 2 1.2 litre 3 cylinder turbocharge petrol engine, number third number engine 1.5 litre diesel engine. लेकिन टाटा अल्ट्रोज़ में आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है दोस्तों 165 mm का, बाकी में आपको 170 mm का मिलता है। लेकिन दोस्तों, कार देखने का सफ़र आपका यहीं समाप्त नहीं होता है। रिसेंटली टाटा मोटर ने अपनी most awaited mini SUV Tata Punch को लॉन्च कर दिया है, बहुत ही बेहतरीन फीचर और डिज़ाइन के साथ। और इसे मिनी हैरियर भी कहा जा रहा है, क्यों ना कहें, क्योंकि इसमें हैरियर के काफ़ी स्टांस और नेक्सॉन के भी काफ़ी स्टांस यहाँ पे मिक्स किया गया है। जबकि आप टाटा मोटर के शोरूम में गए थे टाटा टियागो को परचेज करने के लिए, आपकी नज़र पड़ी है टाटा NRG, Tata Altroz पे। लेकिन TataPunch की बात ही कुछ और है दोस्तों। इसका जो SUV stance है, डायमेंशंस है, हाइट है, काफ़ी हद तक ये नेक्सॉन से भी ऊंची है दोस्तों। काफ़ी अच्छी खासी ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटीज़ आपको मिलती है। 187 mm का हाई ग्राउंड क्लियरेंस आपको ऑफर की गई है इसमें। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि टाटा अल्ट्रोज की तरह ही TataPunch को अल्फा आर्किटेक्चर प्लेटफॉर्म पे तैयार किया गया है। टाटा मोटर ने अपने वेबसाइट पे भी अपडेट कर दिया है कि TataPunch को ग्लोबल NCAP crash test में 5 स्टार की रेटिंग मिली है। बस डिटेल आना बाकी है दोस्तों। और इसके स्पेसिफिकेशन और इसके फीचर बहुत ही ज़बरदस्त है। अपने से ऊपर सेगमेंट, अपने से नीचे सेगमेंट सबको खा जाएगी दोस्तों ये। TataPunch के प्राइसेस अभी अनाउंस नहीं हुए हैं, 20 अक्टूबर 2021 को अनाउंस हो जाएंगे। मोस्ट प्रोबेबली एक्सपेक्टेड जो प्राइस रेंज होने वाली है इसकी 5.49 लाख to 8.25 lakh ex showroom price Delhi होने वाली है। और मैंने काफ़ी डीलरशिप पे भी विजिट किया है, वहाँ पे सभी लोग यही बता रहे हैं कि 5.49 लाख इसका जो है शुरुआती प्राइस होगी। तो सोचो दोस्तों, TataPunch expected price range पे खरी उतरी तो टाटा टियागो और टाटा टियागो NRG की सेल्स फिगर तो ख़त्म होने ही वाली है, साथ में टाटा अल्ट्रोज के सेल्स फिगर पे भी काफ़ी असर पड़ेगा। और इसके साथ ही टाटा मोटर की most popular compact SUV Tata Nexon पे भी असर पड़ने वाला है दोस्तों। इसके ज़्यादा तो नहीं, लेकिन इसके बेस वेरिएंट यानी XC और XM के सेल्स फिगर में काफ़ी हद तक असर पड़ने वाला है, क्योंकि इस प्राइस रेंज पे आपको TataPunch का higher variant top of the line यानी क्रिएटिव आप परचेज कर सकते हैं। हालांकि टाटा नेक्सॉन में आपको पावरफुल इंजन मिलता है, BS6 combined 1.2 litre 3 cylinder turbocharge petrol engine आपको मिल जाता है। वहीं TataPunch में केवल नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन मिलता है। जिन्हें ज़्यादातर सिटी ड्राइव करना है, कभी कभार हाईवे पे जाना है, थोड़ा सा ऑफ रोडिंग करना है, तो उनके लिए TataPunch एक बेहतरीन विकल्प यहाँ पे सामने निकल के आता है दोस्तों। तो दोस्तों फाइनली आज की वीडियो में मैंने ये बताने की कोशिश की है कि TataPunch अगर इस प्राइस रेंज पे यानी एक्सपेक्टेड प्राइस रेंज पे लॉन्च होती है तो Tata Tiago, Tata Tiago NRG, Altroz और टाटा नेक्सॉन के XC XM variant को काफ़ी ज़्यादा खतरा रहने वाला है। ये थी दोस्तों TataPunch के इफेक्ट AFTER LAUNCH. आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और एक लाइक तो बनता है। चैनल को सब्सक्राइब के बगैर बिल्कुल मत जाइएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे रोजाना ही ऑटोमोबाइल सेक्टर से जुड़ी news, reviews, test drives, walk rounds, comparison, accessories आपसे साझा करता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद।